Hello friends, welcome back to my new video आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Tata के सभी LPT model जो की Phase 2 के साथ Tata ने launch किये हैं सभी model आज LPT रहने वाले हैं मैं आज आपको इसके वारे में बताऊंगा कि इसकी कितनी mileage है और इसका actual room price क्या रहने वाला है और इसमें हमें कितने CC का engine मिलेगा और ये कितने की mileage आपको देगा और इसका gross vehicle rate क्या रहने वाला है चलो शुरू करते हैं वीडियो सबसे पहले बात करेंगे हम CNG LPT की जो की आपके सामने हैं 1812G model इसमें आपको 3700cc का engine देखने को मिल जाएगा इसका action room price आपको मिलेगा 28,344,000 रुपे और इसका gross vehicle weight आपको मिल जाएगा 17,600 और इसकी mileage आपको 9 की mileage देखने को मिलेगी और इसके slender की आपको capacity मिलेगी 550 kg की इसमें आपको 3 tank मिलेगे और इसमें आपको simple cabin मिलेगा इसमें आपको slipper cabin नहीं देखने को मिलेगा front से कुछ view आपको ऐसा मिलेगा इसमें सभी गाड़ियों front से देखने में आपको same ही दिखाई देगी और यह राय पीछे इसका CNG tank और air tank इसमें आपको 3 tank दिखाई दे रहे होंगे यह आपको chassis with load body के साथ भी available होगी चलो next गाड़ी की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारी 16 12 G यह भी आपकी CNG गाड़ी रहने वाली है और इसका engine आपको 37 CC का ही मिलेगा same CC का engine आपको इसमें भी देखने को मिल जाएगा इसमें आपको difference मिलेगा gross vehicle weight का पिछली गाड़ी का आपका gross vehicle weight था 17,600 इसमें आपको मिलेगा 16,371 gross vehicle weight इसका रहने वाला है और इसका action room price आपको मिले जाएगा 27,00,000 और इसका जो की CNG के tank है वो आपको मिलेंगे 530 kg के इसमें भी आपको 3 ही tank मिलेंगे दो बड़े एक चोटा front से view आपको कुछ इस तरह का मिलेगा driver side आपको सर्फ 2 mirror देखने को मिलेंगे और conductor side 3 mirror देखने को मिल जाते हैं और एक front में आपको मिलेगा चलो next गाड़ी की तरफ आप बढ़ते हैं अब आएगी diesel गाड़ी जो की हमारी है LPT 12-12 face 2 के साथ इसका action room price रहने वाला आपका 22,00,00 से लेके 24,00,00 के बीच में ये बात दिया रखना कि ये इसके action room price ही है on road ये आपको अपनी state की तरफ से ही जतने का पढ़ेगा tax लगा के उतने की पढ़ेगी और बात करेंगे इसके cc का तो इसके में आपको 3300 cc का engine देखने को मिल जाएगा जो की आपकी 7 की mileage देगा और ये आपका gross vehicle weight है इसका 11,990 और इसमें आपको fuel tank देखने को मिल जाएगा 170 liter का और इसमें आपको urea tank मिलेगा 20 liter का जिसे आप def बोलते हो diesel exhaust fuel यहाँ पर आपका मिलेगा ये def और diesel की tanky इसमें आपको जो की fuel system में आपको delfee system मिलेगा चलो बढ़ते हैं next video में next video में next गाड़ी की तरफ जो कि हमारी है new tata 19-16 slipper केविन के साथ जो की tata ने हाली में phase 2 के साथ नया model launch किया है चलो बात करते हैं इसके action room price की तो इसका action room price रहने वाला है 26 लाग के बीच में 26 से 28 लाग के बीच में आपको ये action room price मिल जाएगा और इसमें भी आपको 3.3 liter मतलब 3300 cc का engine देखने को मिलेगा और इसका gross vehicle weight है 18,550 gross vehicle और इसका आपको fuel tank मिलेगा 170 liter का सेम ही आपको 12 बर में मिलेगा और सेम ही आपको 19,16 में fuel tank का मिल जाएगा front में आपको black grill के बीच में Tata का logo और Tata की वैजिन देखने को मिल जाएगी और driver side FV की वैजिन देखने को मिलेगी आपको इसमें single cabin भी मिल जाएगा और slipper cabin भी मिलेगा चलो next गाड़ी की तरफ बढ़ते हैं जो की हमारी है CNG 709 G ये हमारा इसका extra room price है हमारा 16,00,00 से लेके 17,00,00 के बीच में और इसका engine आपको मिलेगा 700 CC गा देखने को मिल जाएगा और इसका gross vehicle weight है 7,490 gross vehicle weight है इसका और ये आपको miles देगी 9 की और इसका आपको जो की tank मिलेंगे CNG के tank वो आपको मिलेंगे 300 लिटर के मतलब kg के आप gas को kg में convert करते हो इसलिए kg में मिलेंगे फ्रंट से इसका view कुछ ऐसा देखने को मिलेगा ये आपको chassis with Kevin load वोड लोड़ी में भी available option मिल जाएंगे इसमें भी आपको simple Kevin ही देखने को मिले जाएगा यहाँ पर आपको CNG के डैजिंग देखने को मिलेगी फ्रंट सीसे के उपर और फ्रंट से view कूछ आपको ऐसा मिलेगा चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट गाड़ी की तरफ जो की हमारी रहेगी साथ सो दस डीजल में अब इसके वारे में आपको बताऊंगा इसका एक्शो रूम आपका रहने वाला है पंद्रा लाग से लेके सत्रा लाग के बीच में और इसमें हमें उनक्ति सो सीसी का इंजन देखने को मिलेगा ये फेस्ट हुआ है इसलिए इसके एफ़ वी की वैजिन ड्राइबर साइड और कंडेक्टर साइड दोनों मिलेगी और इसमें हमें जो की इसका ग्रोस वीकल वेट है सेम हमारा 709 जैसा ही है 7490 ही इसका ग्रोस वीकल वेट है और इसमें हमें 7 लिटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा फ्रंट से आप व्यू इसका चेक कर सकते हो इसमें भी आपको दो ड्राइबर साइड और तीन कंडेक्टर साइड साइड मिलर देखने को मिल जाएगे और पीछे से आपको इसमें यह मिलेगा इसमें आपको 3.3 लिटर का इंजन नहीं देखने को मिलेगा यह आपको 4 टार्स के वीद स्पेर विल के साथ मिले जाएगे चलो बात करते हम नेक्स्ट गाड़ी की तरफ 712 जो कि आपकी डीजल में रहने वाली है यह इसका एक्षोरूम प्राइज है हमारा 15,18,000 से लेके 17,00,000 के बीच में और इसका इंजन जो कि आपको मिलेगा 3.3 लिटर के साथ आपको इसका इंजन मिल जाएगा 3300 सीसी के साथ और इसका ग्रोस विकल ब्रेट आपका रहने वाला है 74,490 ही इसका रहने वाला है यह आपको माइलिस देगी साथ से लेके 9 के बीच में पर लिटर के उपर और इसका आपको फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा 120 लिटर का और इसमें आपको दो अप्शन मिलेंगे चैसी और केवन विद वोड लोडी के बीच में आपको इसमें दो अप्शन देखने को मिल जाएगे फ्रंट से व्यू आप चेक कर सकते हो सिंपल से हेडलाइट आपको देखने को मिल जाएगे विद पार्किंग के साथ चलो बात करते हम अब नेक्स्ट गाड़ी की जो की हमारी रहने वाली है न्यू अठारा सोला स्लिपर केवन के साथ आपको इसमें स्लिपर केवन मिलेगा और हाइडरोलिक जैक मिलेगा केवन को उठाने के लिए और फ्रंट से आप चेक कर सकते हूँ इसका एक्षोरूम प्राइस आपका रहने वाला है 25,25 से लेके 27,00,00 में आपको ये एक्षोरूम प्राइस मिलेगा और इसका भी आपको 3.3 लिटर के इंजिन के साथ ही आपको मिलेगा 4 स्लेंडर के साथ और इसका ग्रोस विकल वेट आपका रहने वाला है 17,75 क्रोस विकल वेट रहेगा इसका इसमें आपको 160 लिटर का फ्यूल टेंक देखने को मिल जाएगा ये आपको सिंगल कैवन के बीच में भी अवेलबल होगी चैसी विद कैवन बोर्ड लोडी विद कैवन भी आपको उप्शन मिलेगा फ्रंट से आप व्यू चेक कर सकते हो सिंपल सैडलाइट और साइड इंडिकेटर और टाटा का लोग और टाटा की वेजिंग आपको ब्लैक ग्रिल के बीच में देखने को मिलेगी चलो लास्ट गाड़ी के उपर बात करने हैं ये हमारी रहने वाली है न्यू टाटा 407 कोल्ड ये हमारी सबसे छोटी गाड़ी है इसका एक्शो रूम प्राइज आपका रहेगा 10,13,000 फ्रंट से आपको इसमें पूरा प्लास्टी का वंपर प्लास्टी की ग्रेल और टाटा का लोगो टाटा की बैसिंग मिलेगी सिंपल से हैडलाइट मिल जाएंगे और दो वाइपर फ्रंट में आपको मिलेगी इसकी आपको 80 की मैक्सिमम स्पीड लिमिट मिलेगी और इसका आपको 2900 सीसी का इंग्जन मिलेगा इसका ग्रोस विकल वेट है आपका 4650 ग्रोस विकल ये आपकी गाड़ी मैलेज देगी 6 से 10 से आपको वीडियो कैसी लगी हो कमेंट में जरूर बताना और और गाडियों के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सकाइब और लाइक करना मत पूलना मैं आपको और गाड़ीयों के बारे में भी जानकारी दूंगा हमारी वीडियो समाप तो होते हुए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के बीच में और इसी तरह चैनल पे बने रहना वीडियो को स्किप मत करना आपने पूरी वीडियो देखी हो अगर आपको कुछ बीच में मिस्टेक लगी हो और कुछ गलत लगाओ तो कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत पूलना थैंक यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के बीच में बाई